हेलो बच्चों, welcome to the session. I hope you all are doing good. आज की कक्षा का हमारा विषय है तीन अक्षर के बने दो शब्दों के वाक्य। आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे वाक्य। वाक्यों का अर्थ होता है जो शब्दों को जोड़कर बनाए जाते हैं। हमने अक्षरों को, व्यंजनों को, स्वरों को जोड़कर शब्द बनाए। अलग-अलग व्यंजनों को जोड़कर शब्द बनाते हैं। उसी प्रकार अलग-अलग शब्दों को जोड़कर हम वाक्य बनाते हैं। अलग-अलग शब्दों को जोड़कर वाक्य बना सकते हैं। आज की कक्षा में हम शब्दों से बने वाक्य सीखेंगे। पहले हम सीखेंगे तीन अक्षर के बने दो शब्द वाले वाक्य, फिर हम तीन शब्द वाले वाक्य जानेंगे और फिर चार शब्दों वाले वाक्य। तीन अक्षर के दो शब्द वाले वाक्यों का अर्थ है कि यहाँ तीन अक्षर वाले दो शब्द होंगे और उससे एक वाक्य बना होगा। दो शब्द एक वाक्य। आइए शुरू करें। मटर चख, अकड़ मत, नमन कर, जगत चल, कमल पकड़, झगड़ मत, कनक उठ, भजन कर, टहल मत, अजय पढ़, सबक रट, रबड़ पकड़। बच्चों, यहाँ हमने यह सारे वाक्य पढ़े। इन सभी वाक्यों में आप देख सकते हैं तीन अक्षर वाले और दो अक्षर वाले शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। मटर मटर तीन अक्षर वाला शब्द है, च ख चख दो अक्षर वाला शब्द है। मटर चख एक वाक्य बन जाता है। मटर चख में हम तीन अक्षर वाले और दो अक्षर वाले शब्दों को जोड़कर एक वाक्य बना रहे हैं। अकड़ मत फिर से दो शब्दों से बना एक वाक्य। इन सभी वाक्यों में दो शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। एक, दो, यह सभी या तो तीन अक्षरों से बने हैं या फिर तीन और दो अक्षरों से। जैसे रबड़ पकड़, दोनों ही शब्द तीन तीन अक्षर से बने हैं। रबड़ रबड़, पकड़ पकड़, रबड़ पकड़ एक वाक्य है। आइए आगे चलते हैं और तीन अक्षर से बने तीन शब्दों के वाक्य पढ़ते हैं। कमल इधर आ, नमक मत चख, अब शहर चल, करण अकड़ मत, कलश इधर रख, नहर पर टहल, रमन ऐनक रख, समझ कर पढ़, ईश भजन कर, बहस मत कर, अब इधर आ। बच्चों, यहाँ आपने पढ़े तीन अक्षरों से बने तीन शब्दों के वाक्य। यहाँ सभी वाक्यों में तीन शब्द आ रहे हैं। कमल इधर आ, आ जो है हमारा स्वर है, ई ध र में एक स्वर है और दो व्यंजन है। कमल, कमल में तीनों के तीनों व्यंजन है। कमल इधर आ, तीनों अलग-अलग शब्दों को जोड़कर एक वाक्य बनाया गया है। तो यह कहलाता है तीन शब्दों से बने तीन अक्षर वाले वाक्य। यहाँ तीन शब्द हैं और तीन अक्षरों से बने हैं। आप देख सकते हैं यहाँ दो अक्षर वाले शब्दों का भी प्रयोग किया जा रहा है ताकि हम तीन शब्दों का वाक्य बना सके। आइए अब समझते हैं तीन अक्षरों से बने चार शब्दों के वाक्य। अजय सड़क पर चल, गलत जगह मत चल, कलश पकड़ जल भर, अमर मगर मत पकड़, छल कपट मत कर, अब यह सबक समझ, इधर उधर मत भटक, आकर अब खबर पढ़। बच्चों, यहाँ हमने जितने भी वाक्य पढ़े उनमें चार शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। जैसे अजय सड़क पर चल, पर और चल दो अक्षरों से बने शब्द हैं, अजय और सड़क तीन अक्षरों से बने शब्द हैं। अजय सड़क पर चल, कुल मिलाकर यहाँ चार शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है, इसलिए हम इसे कहते हैं चार शब्दों से बने वाक्य। तीन अक्षरों से बने वाक्य पढ़ेंगे। तीन अक्षरों का मतलब होता है ऐसे शब्द जिनमें तीन अलग-अलग अक्षरों का या एक जैसे अक्षरों का इस्तेमाल किया जाता है। तीन अक्षर वाले शब्द व्यंजनों को और स्वरों को आपस में जोड़कर बनाए जाते हैं। ऐसे हमने बहुत सारे शब्द पढ़े हैं जो कि तीन अक्षर वाले होते हैं। पिछली कक्षा में हमने तीन अक्षरों से बने वाक्य भी पढ़े थे, जिसमें हमने दो शब्दों से बने वाक्य, तीन शब्दों से बने वाक्य और चार शब्दों से बने वाक्य पढ़े थे। आज की कक्षा में भी हम वाक्य पढ़ेंगे। इसमें हम अलग-अलग नहीं देखेंगे कि किसमें दो अक्षर हैं, किसमें तीन और किसमें चार। हम वाक्य पढ़ेंगे और उन्हें अच्छे से पढ़ना समझेंगे। आप खुद देख सकते हैं ऐसे बहुत सारे वाक्य बनाए जा सकते हैं जो कि दो, तीन, चार ऐसे ही शब्दों को मिलाकर बनाए जाते हैं। चलिए शुरू करें। सड़क पर मत चल, मटक कर मत चल, वचन पर अटल रह, इस जगह मत ठहर, सड़क पर मत झगड़, नरम नरम मटर चख, भरत बहस मत कर, मदन शहद उधर रख, बहन शहद चख, शहद ढक कर रख, अगर मगर मत कर, शहर तक चल, सरल मगर मत पकड़, उछल कर मत चल, शहद गरम मत कर, नरम नरम फल चख, अटक कर मत पड़, कलम इधर मत पटक, कलश इस तरफ रख, बतख पर नजर रख, चमन कमल पकड़।
मटर गरम कर, उछल मत। बच्चों, यहाँ हमने बहुत सारे वाक्य पढ़े जिनमें अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। शब्द दो अक्षर वाले भी हैं, तीन अक्षर वाले भी हैं, तीन शब्दों का इस्तेमाल भी है, चार शब्दों का इस्तेमाल भी है और उससे ज़्यादा शब्दों का भी इस्तेमाल किया गया है। यहाँ अगर आप आखिरी वाक्य देखते हैं तो वाक्य है उछल मत। उछल मत में सिर्फ दो शब्दों का उपयोग किया गया है। उछल एक तीन अक्षर वाला शब्द है, मत एक दो अक्षर वाला शब्द है। तो दो शब्दों का इस्तेमाल करके भी हम एक वाक्य बना सकते हैं। कमल इधर मत पटक, इसमें चार शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। कलम, इधर, मत, पटक, चार शब्दों के इस्तेमाल से बना एक वाक्य जिसमें तीन अक्षरों से बने तीन शब्द हैं, कमल, इधर और पटक। दो अक्षर से बना सिर्फ एक ही शब्द है मत। दो अक्षर और तीन अक्षर को जोड़कर आप बहुत सारे शब्द बना सकते हैं, बहुत सारे शब्दों से फिर वाक्य बना सकते हैं और उन्हें पढ़ सकते हैं। आज की कक्षा के लिए इतना ही। आप सभी दो तथा तीन अक्षरों से बने शब्दों और वाक्यों का अभ्यास करें ताकि आप अच्छे से समझ सकें। आज के लिए इतना ही। Bye bye.